नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Jain Lipi Stenography में। तो दोस्तों आज की जो डिक्टेशन रहेगी सौ शब्द प्रति मिनट की स्पीड से होगी और इसकी पीडीएफ जो है आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। इससे पहले यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। स्टार्ट करते हैं। डिक्टेशन स्टार्ट होगी तीन सेकंड बाद। सूर्य भगवान की अविश्राम तप्त किरणें सन्नाटा मारते हुए लू की झपट तेज पूरित उष्ण निदाघ कुसुमावली पूरित वृक्षों का मुरझाना, नदियों का शुष्क होते हुए मंद प्रवाह, धरणी तल पर की अविरल शून्यता, यह है ग्रीष्म का परिचय। महाकवि प्रसाद के शब्दों में वसंत के पश्चात ग्रीष्म का आगमन होता है। भगवान सूर्य पृथ्वी के कुछ निकट आ जाते हैं, जिससे उनकी किरणें अति उष्ण होती हैं। ज्येष्ठ और आषाढ़ ग्रीष्म ऋतु के महीने हैं। ग्रीष्म के प्रारंभ होते ही वसंत ऋतु में मंद मंद चलने वाली पवन का स्थान साय साय चलने वाली लू ले लेती है। हरियाली का गलीचा फटने लगता है। वसंत के चैतन्य और स्फूर्ति का स्थान आलस्य और क्लांति ले लेती है। गर्मी के दिन भी लंबे होते हैं। भगवान भास्कर रात्रि के अंधकार को नष्ट करने के लिए जल्दी प्रकट हो जाते हैं और बहुत देर तक जाने का नाम भी नहीं लेते। उदय होते ही वे अपनी प्रचंडता का आभास प्रथम रश्मि में ही दे देते हैं तथा दिन भर परशुराम के समान क्रोधाग्नि बरसाकर जनजीवन को झुलसाकर साय को अंधकार में लीन हो जाते हैं। ऊपर से साय साय कर लू चलती है, नीचे सड़कों का तारकोल पिघल कर चिप चिप करता है। सीमेंट की सड़कें अंगारे बरसाती है। ग्राम में ऊबड़ खाबड़ मार्गों की मिट्टी नंगे पैरे को तप्त करती है और रेत में चलने वालों को तो दादी नानी याद आ जाती है। घर से निकलने को नर नारियों का मन करता है, न पशु पक्षियों का और न जीव जंतुओं का। गर्मी के प्रचंड रूप को प्रसाद जी कहते हैं, किरण नहीं ये पावक के कण जगती धरती पर गिरते हैं। निराला जी का भी यही विचार है। मानव और पशु पक्षी ही नहीं, ग्रीष्म की दोपहरी में तो छाया भी आश्रय मांगती है। कविवर बिहारी इस तथ्य का वर्णन करते हुए लिखते हैं, ग्रीष्म का प्रकोप प्राणियों को इतना व्याकुल कर देता है कि उन्हें सुध बुध भी नहीं रह जाती। प्राणी पारस्परिक राग द्वेष भी भूल जाते हैं। परस्पर विरोधी स्वभाव वाले जंतु एक दूसरे के समीप खड़े रहते हैं, किंतु उन्हें कोई खबर नहीं रहती। इस दृश्य को देखकर कविवर बिहारी ने कल्पना की कि ग्रीष्म ऋतु सारे संसार को एक तपोवन बना देती है। जिस प्रकार तपोवन में रहते हुए प्राणी ईर्ष्या द्वेष से रहित होते हैं, उसी प्रकार इस ऋतु में भी प्राणियों की स्थिति ऐसी ही हो जाती है। प्यास और पसीना गर्मी के दो अभिशाप हैं। अभी अभी पानी पिया है किंतु गला फिर भी सूखा का सूखा। प्यास से मन व्याकुल, पसीने से शरीर लथपथ। कविवर मैथिली शरण गुप्त ग्रीष्म ऋतु में संतप्त यशोधरा के माध्यम से प्राणी मात्र का चित्रण करते हैं। सरिता सरोवर सूख गए, नदी नदियों में जल की कमी हो गई। परिणामतः पशु पक्षी सूखे सरोवर को देखकर प्यास से व्याकुल हैं। प्रकृति भी प्यासी है और प्यास में उदासी है। गर्मी के इस प्रकोप से अपने आप को बचाने के लिए मनुष्य ने उपाय खोज निकाले हैं। साधारण आय वाले घरों में बिजली के पंखे चल रहे हैं जो नर नारियों की पसीने से रक्षा करते हैं। अमीरों के यहाँ वातानुकूलन के यंत्र लगे हैं। समर्थ जन गर्मी से बचने के लिए पहाड़ी स्थलों पर चले जाते हैं और ज्येष्ठ की तपती दोपहरी पहाड़ की ठंडी हवाओं में बिताते हैं। प्यास बुझाने के लिए शीतल पेय है। बर्फ तथा बर्फ से बने पदार्थ ग्रीष्म के शत्रु और जनता के लिए वरदान है।
ग्रीष्म की धूप से बचने के लिए जनसाधारण अपना काम सुबह और शाम के समय करने का प्रयत्न करते हैं। स्कूलों और कॉलेजों में अवकाश रहता है। यदि धूप में निकलना ही पड़े तो फिर देखिए अद्भुत दृश्य। हेटधारी बाबू हेटनुमा टोपी पहने नवयुवक और सिर पर तौलिया या कपड़ा ओढ़े अधेड़ दिखाई देंगे। फैशनप्रस्त नंगे सिर नर नारियों की विचित्र दशा तो अवर्णनीय है। सड़क पर चलते चलते बेहोश होने वालों में इनकी संख्या ही अधिक होती है। ग्रीष्म ऋतु में फलराज रसाल का आनंद जी भर कर लीजिए और कच्चे दूध की लस्सी पीजिए। खरबूजा और तरबूज का आनंद लूटिए, किंतु साथ में भूल से पानी न पीजिए। ककड़ी और खीरे का रसास्वादन कीजिए, किंतु खीरे के विष का मर्दन करके। अलूचे, आलू बुखारे, आड़ू और फालसे को भी चखिए। वस्तुतः गर्मी अनाज को पकाती है, आम और तरबूज में मिठास लाती है। यह ऋतु वर्षा की भूमिका है, जिसके अभाव में न जलवृष्टि होगी, न धरती फलेगी, न खेती होगी और जनता अकाल का ग्रास बन जाएगी। ग्रीष्म ऋतु उग्रता और भयंकरता का प्रतीक है। यह हमें संदेश देती है कि आवश्यकता पड़ने पर हमें भी उग्र रूप धारण करने में संकोच नहीं करना चाहिए। इसके अतिरिक्त ग्रीष्म ऋतु प्राणियों को कष्ट सहने की शक्ति भी प्रदान करती है। ग्रीष्म के बाद वर्षा का आगमन इस तथ्य का संकेत है कि दुख के बाद ही सुख की प्राप्ति होती है। कठोर संघर्ष के पश्चात ही शांति और उल्लास का आगमन होता है। अतः हमें धरती के समान ही ग्रीष्म की उग्रता को झेलना चाहिए। ग्रीष्म ऋतु की दोपहर भगवान भास्कर के कोप का प्रचंड रूप है। प्राणी मात्र में उदासीनता और व्याकुलता की जनक है। आलस्य, थकावट और अकर्मण्यता के संचार का स्रोत है। कीटाणुओं के लिए मृत्यु का संदेशवाहक है और फलों के लिए रस पोषक पीयूष है। ग्रीष्म वैसे ही जगत को संतप्त करती है, ऊपर से आ जाए उसकी दोपहर तो एक कड़वा करेला और ऊपर से नीम चढ़ा। भगवान भास्कर पृथ्वी के सिर पर अवस्थित होकर तीक्ष्ण किरणों से वसुधा को तपा रहे हैं। असहन तपन से वसुधा व्याकुल है, उसका हृदय फट रहा है, उसका सुदृढ़ तारकोलीय परिधान पिघल रहा है। नंगे चरण को उसे स्पर्श तो करके देखो। स्टॉप।